Hello friends and my dear students, welcome to our channel. मैं Rajendra Mandloi आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे इस चैनल के माध्यम से class 12th English के Question bank को हम सॉल्व कर रहे हैं। साथ ही हमारी लाइव क्लासेस भी स्टार्ट हो गई हैं, तो वो वीडियोस भी यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा और लाइव क्लास को भी अटेंड कीजिएगा ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो पाए। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Question bank में जो हमारी सप्लीमेंट्री बुक है विस्टास, इसके क्वेश्चन आंसर को हम देखेंगे। ठीक है दोस्तों, पिछले वीडियोस को प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। लेसन नंबर फर्स्ट तो हटा दिया गया है, लेसन नंबर टू से हम स्टार्ट करते हैं। लेसन नंबर टू है the tiger king, इसके क्वेश्चन आंसर हैं। तो पहला क्वेश्चन है who is tiger king, tiger king कौन है, why does he get that name, और उसे यह नाम या उसका नाम यह टाइगर किंग कैसे पड़ा। तो इसका आंसर देखिए, मैं एक ही क्वेश्चन के मैं आपको दो आंसर बताऊंगा, एक लॉन्ग है थोड़ा और एक शॉर्ट टाइप का। तो जिसमें जो आपको पसंद आए कि हाँ हम मुझे ये याद करना चाहिए वो आप याद कर सकते हैं। ठीक है, तो पहले आंसर की ओर चलते हैं। The Maharaja Pratibandapuram was called the tiger king. Pratibandapuram के महाराजा टाइगर किंग के नाम से जाने जाते हैं। At the time of his birth the astrologer declared that the prince would have die one day. जब इनका जन्म हुआ था तब एक ज्योतिषी ने यह डिक्लेयर कर दिया था कि इनकी मृत्यु होगी, एक दिन इनकी मृत्यु होगी, और वो भी काय से होगी, टाइगर से होगी। The ten day old prince, दस दिन की उम्र का बच्चा, asked the astrologer to reveal the manner of his death. दस दिन की उम्र का बच्चा ज्योतिषी से कहता है कि मुझे वह गुप्त बात या रहस्य बताओ, रिवील करो कि जिससे मेरी मृत्यु होगी। The wise man were baffled at this miracle. अब ये एक जादू से कम नहीं था, मिराकल मतलब जादू होता है, कि एक दस दिन की उम्र का बच्चा यह कह रहा है। बफल्ड का अर्थ होता है चकरा जाना, चकराया हुआ। The chief astrologer said, फिर जो एस्ट्रोलॉजर ज्योतिषी था उसने कहा, that his death would come from a tiger, कि इसकी मृत्यु जो है या राजा की मृत्यु जो है वो एक बाघ, एक टाइगर के द्वारा होगी। The young prince growled, growled मतलब होता है घुर्राना। The young prince growled and uttered, uttered का अर्थ होता है उच्चारण करना या बोलना। घुर्राते हुए बोला, टेरिफाइंग वर्ड्स, और भयानक शब्दों से, डरावने शब्दों में बोला, लेट टाइगर्स बिवेयर, मतलब जितने भी बाघ हैं, जितने भी टाइगर हैं उनको सचेत कर दो। He decided to kill one hundred tigers, कि उसने निर्णय लिया है कि वह सौ बाघों को मारेगा, हंड्रेड टाइगर्स को किल करेगा, उनकी हत्या करेगा।
He thus got the name Tiger King. इस तरह उनका नाम टाइगर किंग पड़ा। तो एक तो ये आप याद कर सकते हैं। दूसरा इसी क्वेश्चन का आंसर एक शॉर्ट भी है, जैसे the Tiger King is name of Maharaja Pratibandapuram, मतलब प्रतिबंधपुरम के महाराजा को टाइगर किंग कहा जाता है। He gets this name for his skill in killing tiger tigers. टाइगरों को मारने का जो उनका कौशल था उसकी वजह से उनका नाम टाइगर किंग पड़ा। ये परीक्षा अध्ययन जनरली स्टूडेंट्स यूज़ करते हैं, तो उसमें ये आंसर दिया गया है। और सीबीएसई जो स्टूडेंट पढ़ते हैं, ठीक है, इसे बुक तो हमारी भी, ये भी सीबीएसई की है, तो वह इसका आंसर लिखते हैं। तो आपको जो सही लगे वो आप याद कर सकते हैं। और ये आप मुझे कमेंट्स करके बताएंगे कि आप कौन सा याद करना चाहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू की ओर चलते हैं। What did the royal infant grow up to be? Infant का अर्थ होता है शिशु या बच्चा। तो जो शाही इन्फेंट था, शाही बच्चा जो था, वह कैसे बड़ा हुआ? <clears throat> Crown Prince Jang Bahadur grew taller and stronger day by day. दिन प्रतिदिन वह बड़ा होता गया, ताकतवर होता गया। He was brought up by an English nanny and tutored English by an English man. एक अंग्रेजी नैनी नैनी के द्वारा उसको पाला, पालन पोषण उसका किया गया और एक अंग्रेजी शिक्षक, एक इंग्लिश मैन के द्वारा उसको शिक्षा दी गई। टूटर्ड मतलब पढ़ाना। He got the control of his state when came of age twenty. जब उनकी उम्र बीस वर्ष की हुई तो पूरी स्टेट को कंट्रोल करने लगा। He decided to kill tigers. उसने निर्णय लिया कि वह बाघों की, बाघों को मारेगा, टाइगर्स को किल करेगा। For him it was an act of self defence, है ना। और उसका ये कहना था कि मैं सेल्फ डिफेंस में इनकी हत्या करता हूँ या इनको मारता हूँ। As the as the astrologers had predicted his death by the a tiger. जैसा कि एक ज्योतिषी ने पहले ही भविष्यवाणी की थी कि महाराजा की हत्या जो है वो किसके द्वारा होगी, टाइगर के द्वारा होगी। इसी क्वेश्चन का दूसरा आंसर भी है, आप चाहें तो इसको याद कर सकते हैं। The royal infant grew taller and stronger day by day. जो रॉयल इन्फेंट था, शाही बच्चा जो था, वह बड़ा हुआ और स्ट्रोंगर हुआ डे बाय डे, मतलब दिन प्रतिदिन। He drank the milk of an English cow. वह एक अंग्रेजी गाय का दूध पीता था। And tutored by a English man, an English man, और एक इंग्लिश मैन के द्वारा उसे शिक्षा प्राप्त हुई थी या उसको शिक्षा दी जाती थी। He grew up to be a tiger hunter, और बड़ा हुआ तो वह टाइगर हंटर मतलब बाघ शिकारी के रूप में बड़ा हुआ। क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर चलते हैं। What is the author's indirect comment on subjecting innocent animals to wilfulness of human being? मतलब लेखक अप्रत्यक्ष टिप्पणी क्यों करता है मासूम जानवरों को अपनी मनमानी के लिए इंसान जो है वह प्रयोग करता है। तो इसका आंसर होगा For countries innocent animals have been subjected to wilfulness of human beings. मतलब कई शताब्दियों से व्यक्ति क्या है, अपने मनमानी के लिए, विलफुलनेस का अर्थ होता है मनमानी, अपनी मनमानी के लिए जानवरों को अपने अधीन रखता है। सब्जेक्टेड टू का अर्थ होता है अधीन रखना। Man has been killing animals for sport, meat, organs of body. Sport का अर्थ होता है मनोरंजन, मीट मतलब मांस, ऑर्गन ऑफ बॉडी मतलब शरीर के अंग। तो इंसान क्या है, जानवरों को मारता है। क्यों मारता है? मनोरंजन के लिए, मांस के लिए, है ना, या फिर उनके शरीर के अंगों के लिए। The author does not make any direct comment about it in the story. लेखक इस कहानी में प्रत्यक्ष टिप्पणी नहीं करता है। Man advances stand logic to defend even his unful, unlawful and cruel acts. The Maharaja quotes an old saying. राजा यहाँ पर एक टिप्पणी करता है और कहता है इस स्टोरी में, you may kill even a cow in self defence, कि तुम अपने बचाव में, सेल्फ डिफेंस में गाय को भी मार सकते हो। Hence he finds no objection to kill tigers in self defence. इसलिए वह जब गाय को मार सकता है, आप मार सकते हो, तो टाइगर्स को भी मार सकते हैं। It reveals not only the callousness of human beings towards wildlife but their disregard for main, maintaining ecological balance. The extinction of tigers species is Pratibandapuram state and the state ruled by Maharajas rather, uh, माफ कीजिए, father-in-law imply illustrates the result of man's cruelty towards the wild animal. Old, uh, an old tiger has to be brought from People's Park in Madras to satisfy the king's whim to kill 100 tigers. यहाँ पर एक शब्द आया है whim. Whim का अर्थ होता है सनक। क्या होता है? सनक। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 की ओर चलते हैं। Which matter about the tiger king is extraordinary interest, मतलब किस मामले में राजा को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटरेस्ट था। The manner of the death of tiger king is extraordinary interest, मतलब टाइगरों की, अ, को मारना ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंटरेस्ट था महाराजा का। The most fantastic aspect of his demise was that as soon as he was born, B O R N, यहाँ पर मिसप्रिंट है ये, born, astrologers had foretold that one day the tiger king would actually have to die. ज्योतिषी ने पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी। फोरटोल्ड, फोरटेल का अर्थ होता है भविष्यवाणी करना और ये उसकी सेकंड फॉर्म है फोरटोल।
told, मतलब पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी कि महाराजा की मृत्यु जो है वो एक टाइगर के द्वारा होगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, why did Maharaja order the Diwan to double the land tax. महाराजा ने दीवान को ये ऑर्डर क्यों दिया कि डबल टैक्स लगाया जाए लैंड पर? तो Maharaja went out on an expedition. Expedition का अर्थ होता है विलोपन। क्या होता है? विलोपन, समाप्ति, समापन। Expedition to find the hundred tiger, मतलब वह सौवें टाइगर को उसे मारना था, तो उसका विलुप्त हो रहा था, विलोपन हो रहा था, मतलब बाघों की संख्या कम हो रही थी। The tiger could not be found, और टाइगर मिल नहीं पा रहा था। That is why in anger he ordered the Diwan to double the land tax. इसीलिए वह दीवान को ऑर्डर देता है गुस्से में, है ना, क्रोध में, कि वह डबल लैंड टैक्स लागू करे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, देखिए इनका क्रम चेंज हो गया है तो आप चिंता ना करें। जैसे क्वेश्चन नंबर फाइव है तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव का ही आंसर है। अभी इसके पहले मैंने क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दिया है तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप क्वेश्चन को देखिए और आंसर देखिए। जैसे why did the Maharaja ban tiger hunting in state, I M P question है ये। महाराजा ने स्टेट में टाइगर हंटिंग को बैन क्यों कर दिया था, उस पर क्यों रोक लगा दी थी? Maharaja ban the tiger hunting in state, राज्य में बाघ का शिकार करने पर बैन लगा दिया था। बिकॉज, क्योंकि he wanted to prove the prediction of state astrologer wrong, क्योंकि वह राज्य के ज्योतिषी की भविष्यवाणी को गलत साबित करना चाहता था। He would be killed by the hundred tiger, कि सौवें बाघ से उसकी मृत्यु होगी। That is why he put a ban on the hunting of tigers on all the tiger rich forest of Pratibandapuram. इसीलिए वह उन्होंने प्रतिबंधपुरम के जंगलों में टाइगर हंटिंग पर रोक लगा दी थी। क्वेश्चन नंबर सातवां है, <clears throat> how did the hundred tiger take its revenge upon the tiger king. सौवें टाइगर ने, हंड्रेड मतलब सौवा, ठीक है, सौवें टाइगर ने किस प्रकार से बदला लिया? रिवेंज मतलब होता है बदला लेना। The Maharaja got a wooden, wooden यहाँ पर टाइगर भी लिख देना, वुडन टाइगर, महाराजा एक लकड़ी का टाइगर लेकर आए। But rough gift of a tiger from a shop which was made by unskilled carpenter. अब जो लकड़ी का वो टाइगर लेकर आए थे वो एक अनस्किल्ड मतलब अकुशल शिल्पकार के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। It had small sliver on wood on its surface, और उस टाइगर की जो स्लीवर्स थी मतलब किनारे, वो कैसी थी?
छोटी छोटी किनारे थी। While playing with his son with the tiger, महाराजा जब अपने बेटे के साथ, अपने पुत्र के साथ उस टाइगर के साथ खेल रहा था, ए स्लीवर गोट प्रिक्ड, प्रिक्ड मतलब होता है चुभना, ठीक है, इन हिज राइट हैंड, उनके जो सीधा हाथ है उस सीधे हाथ में वो चुभ जाती है वो sliver. He pulled out but infection spread all over the arm. अब इन्फेक्शन जो है पूरे हाथ में फैल जाता है। आफ्टर द ऑपरेशन, फिर उनका ऑपरेशन होता है। द डॉक्टर सेड, और डॉक्टर कहता है द ऑपरेशन इज सक्सेसफुल, कि ऑपरेशन तो सक्सेसफुल है, बट महाराजा इज डेड, परंतु महाराजा मर गया है। Thus a small toy tiger caused the death of the tiger king and took its revenge upon the king. इस तरह जो टॉय टाइगर था, खिलौना बाघ था, वह महाराजा की मृत्यु का कारण बना, ठीक है, और इस तरीके से उसने बदला लिया। क्वेश्चन नंबर, माफ़ कीजिएगा, लेसन नंबर थ्री है journey to the end of the earth. इसके क्वेश्चन आंसर को हम देख रहे हैं। पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को जरूर देखिएगा, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। साथ ही अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास वीडियोस को शेयर जरूर करें। क्वेश्चन नंबर इसमें फोर है, है ना, how do geological phenomena help us to know about the history of human kind. Geological phenomena, phenomena का अर्थ होता है घटना, और जियोलॉजिकल मतलब भौगोलिक। भौगोलिक घटनाएँ कैसे हमें मानवीय इतिहास को जानने में मदद करती है। तो geological phenomena such as drifting of land masses, drifting का अर्थ होता है बहना, लैंड मासेस मतलब भूमि का, अ, हिस्सा। तो जो भौगोलिक घटनाएँ होती हैं जैसे भूमि के किसी हिस्से का कटाव होना, बहना, they are separating into countries help us to know about the history of human kind. उनका अलग हो जाना, है ना, देश के किसी हिस्से का अलग हो जाना, ये सारी चीज़ें हमें मानव इतिहास के बारे में बताती है। A visit to Antarctica around which Gondwana once existed. अब ऐसे ही अंटार्कटिका भी एक ऐसी जगह है, is like going back to past as it give us understanding of the evolution and extinction, ozone and carbon, where humankind came from and where it headed. मतलब वहाँ पर क्या है कि जो एवोल्यूशन मतलब होता है विकास, और एक्सिशन का अर्थ होता है विलोपन। जो ओजोन परत है, कार्बन है, इनके बारे में वहाँ से जानकारी प्राप्त की जा सकती है जब उसका अध्ययन किया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हम देखते हैं, the world's geological history is trapped in Antarctica. ये भी आईएमपी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में आने योग्य है कि दुनिया का जो भौगोलिक इतिहास है वो अंटार्कटिका में ट्रैप्ड है, मतलब उसमें छिपा हुआ है। How is the study of this region useful to us? इस क्षेत्र का अध्ययन करना हमारे लिए कितना उपयोगी है? तो देखते हैं इसका answer. Antarctica holds half a million year old carbon track records in its layer of ice. Antarctica की जो बर्फ़ की परतें हैं उसमें a million year old carbon के ट्रैक को रिकॉर्ड किया गया है, मतलब वहाँ इसकी जानकारी मिली है। It gives us an understanding of evolution and exist extinction, ozone and carbon. अभी पिछले क्वेश्चन में भी हमने यही लाइन पढ़ी थी। ए विजिट टू अंटार्कटिका मतलब अंटार्कटिका का भ्रमण करना। Around with Gondwana once existed is like going back to the past, मतलब एक बार यदि हम वहाँ का भ्रमण करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि जैसे हम पास्ट का हमने भ्रमण किया है, भूतकाल में हमने भ्रमण किया है। विटनेसिंग द जियोलॉजिकल फिनोमिना मतलब भौगोलिक घटनाओं, such as the drifting of land masses and their spreading into countries help us to know about the history of humankind. मानव इतिहास को जानने में मदद मिलती है। These are visible signs of where humankind came from and it's it gives us a clear understanding of where human life is headed if we do not take care of environment. Actually seeing with our own eyes all these changes make us understand that global warming is a real threat. और वहीं से हमें ये भी पता चलेगा कि ग्लोबल वार्मिंग जो है वो वास्तव में कितनी खतरनाक है और भविष्य में इसकी, इसके क्या परिणाम होंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर चलते हैं। व्हाट आर फ्लाइटोप्लैंक्टन्स? फ्लाइटो, माफ़ कीजिएगा, फाइटोप्लैंक्टन्स क्या है? व्हाट इज़ देयर इम्पोर्टेंस और इसका महत्व क्या है? तो phytoplanktons the grasses of the sea, grasses of the sea मतलब समुद्र का घास, समुद्री घास। आर सिंगल सेल्ड, ये सिंगल सेल के होते हैं। Organism living in the southern ocean, जो कि दक्षिणी महासागर में है। They nourish and sustain the entire ocean's food chain, being first link in the food chain of ocean. Using sun's energy, ये सूरज की एनर्जी को का उपयोग करता है। They assimilate carbon and synthesize organic compounds. The diminishing number of these organisms due to the depletion of ozone layer affects other organisms of the ocean, finally leading to the exi-, extinction of life on the earth. अब क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की ओर चलते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What was the purpose of the visit to Antarctica? Antarctica भ्रमण करने का उद्देश्य क्या था? इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ना। तो इसके आंसर की ओर चलते हैं। The purpose of the visit to Antarctica was to have first hand knowledge and experience about our earth, मतलब पृथ्वी के बारे में ज्ञान और इसके अनुभव को जानने के लिए। It was to understand the significance of Cordilleran folds, ozone and carbon. The aim was to see glaciers retreating, मतलब ग्लेशियर फिर से वाप, उनकी वापसी हो रही है। रिट्रीटिंग का अर्थ होता है वापसी करना और इसका एक और अर्थ होता है मैदान छोड़कर भाग जाना, ठीक है। And ice slabs collapsing. It was to realise how real was the threat of global warming and depletion of ozone परत, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू की ओर चलते हैं। What unique opportunities does Antarctic environment provides to the scientist? Answer होगा इसका, as the ice in Antarctic holds half million year old carbon records in its layer. जैसा कि हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि अंटार्कटिका की जो बर्फ़ की परतें हैं वह half million year old carbon को रिकॉर्ड किए हुए हैं। The scientist can study earth past, और वैज्ञानिक लोग जो हैं वह इस पृथ्वी के पास्ट का अध्ययन कर सकते हैं, प्रेजेंट एंड फ्यूचर, वर्तमान का और भविष्य का अध्ययन कर सकते हैं by studying its simple ecosystem, इसके सिंपल इकोसिस्टम का अध्ययन करके। एंड लैक ऑफ बायो डाइवर्सिटी, मतलब जैव विविधता का भी अध्ययन कर सकते हैं। They can study the microscopic phytoplankton and the changes in environment, और वायुमंडल में या पर्यावरण में जो परिवर्तन हो रहा है इसका भी अध्ययन किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, <clears throat> तो ये लेसन नंबर थ्री के थे। अब लेसन नंबर फोर की ओर चलते हैं, द एनिमी। ठीक है, एनिमी के क्वेश्चन आंसर की ओर चलते हैं। लेसन नंबर फोर में है, तो पहला क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है। ये ऊपर नीचे हो गए हैं तो आप चिंता ना करें, आप क्वेश्चन को समझें और आंसर को समझें और अच्छे से पढ़ने का प्रयास करें, याद करने की कोशिश करें, हो जाएंगे, है ना, don't worry. Where did doctor Sadao and Hana meet, मतलब डॉक्टर सदाऊ और हाना जो कि उनकी पत्नी का नाम है, ये कहाँ मिले थे? तो आंसर होगा इसका doctor Sadao meet Hana in America when he was studying surgery there. Doctor Sadao America में जब अपने अपना अध्ययन कर रहे थे सर्जरी का, उस समय वह हा-, हाना से मिले थे। हाना कौन है? उनकी पत्नी का नाम है। He met her at a get together arrange by an American professor at his home for foreign students. American professor ने उनके घर पर एक गेट टू गैदरिंग, एक सभा रखी थी, सभी एक साथ मिल जाएं ऐसी सभा रखी थी, तो वहाँ पर ये मिले थे। गेट टू गैदरिंग का अर्थ होता है मिलनसार सभा, मतलब ये सभी एक जगह मिल जाएं ऐसा। In what condition did doctor Sadao find the American soldier at the seashore? Doctor Sadao को अमेरिकन सोल्जर समुद्र के किनारे पर किस स्थिति में मिला था, किस कंडीशन में मिला था? तो इसका आंसर होगा doctor Sadao एक सेकंड, चलिए। Doctor Sadao found the American soldier in wounded condition at the seashore. Wounded condition मतलब घायल स्थिति में। Wound, W O U N D, wound मतलब होता है घाव और वोंडेड मतलब घायल स्थिति में समुद्र के किनारे मिला था। He was very weak and pale, वह बहुत कमज़ोर था। हेड ए बुलेट, बुलेट मतलब गोली, बंदूक की गोली। Stuck in his wound and his back was stained with blood. Stained का अर्थ होता है धब्बा। क्या अर्थ होता है? धब्बा, जैसे खून के धब्बे। ये उसके पीठ पर थे, घाव थे। He was almost at the verge of death. Verge of death का अर्थ होता है मौत की कगार। क्या होता है? मौत की कगार, मतलब उसकी स्थिति ऐसी थी कि वो मौत की कगार पर था, मतलब मरने की स्थिति में था, इस स्थिति में मिला था। क्वेश्चन नंबर फाइव के आंसर की ओर चलें तो how did doctor Sadao help Tom? Doctor Sadao ने टॉम की हेल्प कैसे की? The white man to escape, है ना, जो वाइट मैन था उसको भागने में कैसे मदद की? आंसर होगा doctor Sadao decided to give his private boat. Doctor Sadao ने निर्णय लिया कि इसे उनकी व्यक्तिगत बोट दी जाए, किसे? टॉम को। With food and clothes in it, और उसमें भोजन और कपड़े भी हों। He could row it to little island near the coast. Little island तक तुम जा सकते हो। He told the white man to wait for the Korean fishing boat, और डॉक्टर ने यह भी कहा कि तुम कोरियन फिशिंग बोट का इंतजार करो। In this way doctor Sadao, S A D A O, Sadao लिखा हुआ है ना, help Tom to escape from to freedom, मतलब आज़ादी के लिए भागने के लिए उन्होंने मदद की इस तरह से। Describe the difficulties faced by doctor Sadao and his wife Hana when they tried to help the enemy soldier. Doctor Sadao और उनकी पत्नी हाना को किस प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ा जब उन्होंने <clears throat> एनिमी सोल्जर की मदद की? तो आंसर होगा the enemy soldier was given shelter, medical treatment and ease of life by doctor Sadao and his wife. Doctor Sadao और उनकी पत्नी के द्वारा उस एनिमी सोल्जर को शेल्टर मतलब आश्रय, मेडिकल ट्रीटमेंट और आराम दिया गया। दो यद्यपि, दो का अर्थ होता है यद्यपि, there was stiff and stem of objection by the domestic staff at the house. Domestic staff के द्वारा उनको बहुत सारे ताने सुनने पड़े। He was on the verge of death but doctor Sadao operated upon him to save his life. वह मौत की कगार पर था, इसके बावजूद भी डॉक्टर ने उसका ऑपरेशन किया, उसकी जान बचाई। He could be arrested and put to death at any time. उसको, इनको अरेस्ट, कभी भी अरेस्ट किया जा सकता था और कभी भी मौत के घाट उतारा जा सकता था।
नेक्स्ट लेसन नंबर फाइव की ओर चलते हैं। Should wizard hit mummy, lesson number five के क्वेश्चन आंसर की ओर चल रहे हैं हम, जो विस्टास में लेसन नंबर फाइव है। Question bank solution को हम कर रहे हैं ना। What was the basic plot of each story told by Jack? Jack के द्वारा कही गई कहानी का बेसिक प्लॉट क्या था? तो Jack used to tell stories to usually named Roger. Jack जो है वह कहानियाँ, सामान्यतः कहानियाँ सुनाया करता था रोजर के नाम से। And basic theme of all stories reminded remind the same. Each story had some problems and went it to wise old owl, and the wise owl directs the creature to the wizards. है ना, बुद्धिमान उल्लू और जादूगर प्राणियों के बीच में लेके जाता है कहानी के मोड़ को। क्वेश्चन नंबर टू की ओर, <clears throat> what was the Roger Skunk's problem? Roger Skunk की क्या समस्या थी? Why did Roger Skunk's mother not like her son smiling smelling like roses? Roger Skunk की माँ को यह पसंद क्यों नहीं था कि उसके बेटा, उसका बेटा जो है वो गुलाब की तरह महके, गुलाब की तरह उससे खुशबू आए। Roger Skunk's mother was angry. Roger Skunk की माँ जो है वह क्रोधित हो गई। Because the wizard had made her son smell like roses, क्योंकि जादूगर ने, विजार्ड मतलब जादूगर, जादूगर ने उसके बेटे को गुलाब की तरह महका दिया था। Which was not the way a little skunk should smell, जो कि उनको पसंद नहीं था। She poured her anger, poured का अर्थ होता है उड़ेलना, क्रोध पूरा निकाल देती है ऑन the wizard, wizard पर, and hit him with an umbrella on his head, और अम्ब्रेला से उसको पीटती है, हिट। क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर चलते हैं। Why did Joe want the wizard to hit Roger Skunk's mummy? Joe ये क्यों चाहता था कि विजार्ड जो है रोजर स्कंक की मम्मी को हिट करे? आंसर होगा Joe wanted the wizard to hit mummy because she had hit the wizard, क्योंकि मम्मी ने रोजर, माफ़ कीजिएगा, विजार्ड को मारा था, पीटा था, and made him change Roger Skunk smell back to foul one. Foul का अर्थ होता है बदबू, है ना, दुर्गंध, कि उसकी स्मेल चेंज करवा दी थी किसने? माँ ने। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलते हैं। Why is adults perspective on life different from that of child? किसी युवा का पर्सपेक्टिव जीवन के प्रति सोच वो बच्चे की तुलना में अलग क्यों है या कैसे है? तो adults perspective on life is always different from a children. बच्चे से सोच युवा की अलग रहती है because there is always a big generation gap maturity level, क्योंकि दोनों में एक बड़ा जनरेशन गैप रहता है।
और मैच्योरिटी लेवल भी अलग रहता है। The adults are well experience towards the world and life. युवा लोग जो हैं वो जीवन के प्रति अनुभवी और दुनिया के प्रति अनुभवी रहते हैं, मतलब उनको अनुभव ज़्यादा रहता है। क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर चलते हैं। What is the moral issue that the story raises? कहानी में कौन सी नैतिक तथ्य को बताया गया है? This is story raises moral issue, मतलब यह स्टोरी एक नैतिकता की बात करती है। क्या करती है? The moral values of children vary with ours. Ugliness and hatred have no place in their idealised world. मतलब इस आदर्श दुनिया में बुराई और घृणा की कोई जगह नहीं है। Joe is very angry with Roger's mother. जो रोजर की माँ के लिए काफ़ी गुस्से में रहता है, क्रोध में रहता है। Roger's mother mother wanted Roger smell bad again. Roger is Joe's hero. Roger जो है जो का हीरो रहता है। And he must smell good, और वह चाहता है कि इससे, इसके शरीर से अच्छी खुशबू आए, इसलिए वह गुलाब की खुशबू की बात करता है। ठीक है। <clears throat> लेसन नंबर सिक्स है on the face of it. पहला क्वेश्चन दिया गया है what kind of person was Evans, मतलब इवांस किस प्रकार का व्यक्ति था। तो आंसर होना चाहिए Evans was quite a pleasant type of person, मतलब अच्छा व्यक्ति था। But he was congenital kleptomaniac, इसका अर्थ होता है जन्मजात चोरी करने की बीमारी थी उसको, मतलब वो जन्म से ही चोर था। From his birth he had a tendency to steal, बचपन से ही उसकी इच्छा जो है वो चोरी करने की रहती है। टेंडेंसी मतलब होता है इच्छा, झुकाव, किसी चीज़ की ओर झुकाव। दूसरा क्वेश्चन है who visited your hands on the morning of examination, मतलब एग्जामिनेशन के टाइम पर कौन मिलता है सुबह। What did they visit him for, और वह उनसे क्यों मिलता है। आंसर होना चाहिए Mister Jackson and Mister Stephens are two visitors on the morning of the exam. परीक्षा की सुबह दो विजिटर उनसे मिलते हैं, एक तो मिस्टर जैक्सन और mister Stephens. And they visited him, वह उनसे मिलते हैं बिकॉज, क्योंकि they wanted to make sure that Evans was clean and well shaven before the exam. यह बताने के लिए कि इवान जो है आज वह क्लीन शेविंग है, मतलब उसने दाढ़ी वगैरह बना रखी है, साफ स्वच्छ है। They also wanted to make sure that they took the razor from Evans. Razor मतलब होता है उस तरह, क्या होता है उस तरह, चुराना चाहते थे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है what two purposes did the correction slip serve, which of them did Evan consider more important. तो इसका आंसर होना चाहिए in the first escape plan correction slip was used to achieve two purposes. The first was convey the information of the correct level.
uh, correct hotel name to Evans, and the second was to let members of Evans gang know exact time the exam had started. Question number 4 की ओर चलते हैं। How was Evans able to devise a foolproof plan for escape from prison? मतलब जेल से भागने में कैसे समर्थ रहा Ivan. The prison authority after consulting the board allowed a tutor to come into the cell and give him tuitions in German. मतलब जो जेल की जो जेल के जो अथॉरिटी थे, मतलब उच्च पदाधिकारी थे, उनसे कंसल्ट किया गया, बोर्ड से कंसल्ट किया गया कि भैया जेल में जो, अ, जो कैदी रहते हैं उनको पढ़ाया जा सकता है क्या, तो उसको जर्मन की ट्यूशन दी गई। पांचवा क्वेश्चन है, should criminals in prison be given the opportunity of learning and education? की क्या जेल में रहने वाले कैदियों को सीखने का या शिक्षा प्राप्त करने का मौका दिया जाना चाहिए? तो आंसर होगा no one should be denied. Denied का डिनाई, डी माफ कीजिएगा, D E N Y, deny, deny मतलब होता है मना करना। तो no one should be denied the right to education, मतलब शिक्षा के अधिकार को कोई मना नहीं कर सकता। If the criminal in prison are provided with education and work skill, यदि कैदियों को शिक्षा और काम करने के कौशल प्रोवाइड किए जाएं, their life could turn towards a better, तो उनका जीवन बेहतर हो सकता है, एंड क्राइम फ्री फ्यूचर, और क्राइम, क्राइम फ्री, फ्री भविष्य उनका हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो के माध्यम से हमने vistas के Question bank के जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनका सॉल्यूशन आपके लिए लेकर आए थे। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी रहे तो भी विदाउट एनी हेजिटेशन आप कमेंट्स कर सकते हैं। अपने फ्रेंड्स, relative, classmates के पास इन वीडियोस को शेयर कीजिएगा ताकि वह भी अपनी तैयारी अच्छे से कर पाएँ। घर पर रहें, सुरक्षित रहें, अपना ध्यान रखें, अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखें और खूब अच्छे से तैयारी करें। Thank you very much once again and please share my videos with your friends, relative and classmates. Thank you once again.